नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Pomtoy Anurag यूट्यूब चैनल में, one of the best channel for dogs. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि dog का जो mating होता है वो करवाना चाहिए कि नहीं करवाना चाहिए, क्योंकि आपने dog लाया है तो उसके हेल्थ के बारे में भी आप लोग को बहुत चिंता हो रही है। मुझे पता है कि आप लोग एक रिस्पॉन्सिबल ऑनर हो, इसलिए आप लोग इंटरटेनमेंट छोड़ करके ये इतना ज़्यादा एजुकेशनल वीडियो देखने के लिए आए हो। तो दोस्तों हम लोग आपका समय बर्बाद नहीं करेंगे और सबसे पहले हम आपको ये बतला देना चाहते हैं कि आज के इस वीडियो में हम क्या-क्या बात करने वाले हैं, ताकि आप लोग इस वीडियो को पूरा देखें, आधा ना छोड़े। दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे कि mating क्या होता है। दूसरे नंबर पे हम बात करेंगे कि सही समय क्या होता है mating करवाने का या क्रॉसिंग करवाने का। उसके बाद तीसरे नंबर पे हम बात करेंगे, दोस्तों हो सकता है कि ये चीज़ आपको समझ ना आ रहा हो जो मैं mating बोल रहा हूँ, क्रॉसिंग बोल रहा हूँ, लेकिन आगे इस वीडियो को देखिए, मैं आपको सब कुछ डिफाइन करके बताऊंगा और आपको पता चलेगा कि ये वीडियो देखना कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट था आपके लिए। उसके बाद हम बात करेंगे कि अगर आप लोग mating नहीं करवाते हो तो आपके dog में क्या फर्क पड़ने वाला है। उसके बाद हम बात करेंगे कि स्पेइंग क्या होता है। दोस्तों ये चीज़ हो सकता है कि आपको समझ ना आ रहा हो, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ। उसके बाद हम पांचवें नंबर पे बात करेंगे कि स्पेइंग का बेनिफिट क्या है। उसके बाद छठे और लास्ट पे हम बात करेंगे कि स्पेइंग कब करवाना चाहिए और इसमें खर्चा कितना आता है। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि mating क्या होता है। दोस्तों एक मेल डॉग को एक female डॉग से जब cross करवाया जाता है प्रेग्नेंट करवाने के लिए या फिर बच्चे लेने के लिए, तो उसको mating बोलते हैं। तो यहाँ पे मैंने आपको समझा दिया कि mating क्या होता है। अब दोस्तों यहाँ पर मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि आपके dog की कितनी एज है अभी और कौन सा ब्रीड है, ताकि मुझे ये पता चले कि आपने किस एज में इतना ज़्यादा अटेंटिव हुए और आपको इतना ज़्यादा अच्छा इन्फॉर्मेशन जानने का जिज्ञासा जगा। तो आप लोग अपने dog का ब्रीड और एज जरूर कमेंट कर दीजिएगा। चलिए हम अगले टॉपिक पे बात करते हैं कि बेस्ट समय क्या होता है dog का cross करवाने का। दोस्तों बहुत सारे लोग ये सोच रहे होंगे कि मैं अपने dog को cross ना करवाऊं और बहुत सारे सोच रहे होंगे कि cross कब करवाएं। तो दोस्तों आपका dog जब सेकेंड हिट पे आ जाए ना, तब आप लोग क्रॉसिंग करवा सकते हो। तो नॉर्मली जो स्मॉल ब्रीड की dog होती है वो छः से आठ महीना नौ महीने के आसपास हीट पे आ जाती है। कोई कोई बारह महीने भी लगा सकती है, पंद्रह महीने भी। तो आपको दूसरे हीट पे क्रॉसिंग करवा सकते हो। तीसरे पे रुक जाओ तो बढ़िया है। या फिर, अ, बड़ा dog है जैसे कि german shepherd, great Dane, Rottweiler, ये सब पहली हीट अराउंड एक साल के आसपास आएगी और दूसरी डेढ़ साल। तो बड़े ब्रीड में डेढ़ साल में आप लोग क्रॉसिंग करवा सकते हो और स्मॉल ब्रीड है तो उसको तेरह चौदह महीना, मतलब कि उसमें भी आपको डेढ़ साल रुकना ही है। तो चलिए दोस्तों हमारा अगला टॉपिक है कि क्या होगा अगर आप लोग अपने dog का mating नहीं करवाते हो तो। दोस्तों ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है।
दोस्तों, बहुत सारे लोग चाहते हैं कि मैं उससे बच्चे लूँ, उसके साथ खेलूँ, उसको सेल करूँ, पैसे कमाऊँ, लेकिन बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि मैं उसका mating करवा दूंगा तो उसका हेल्थ भी डैमेज होगा, उसके बच्चे भी होंगे, फिर उसका केयर करो, उसको सेल करो तो टेंशन हो सकता है। तो लोग चाहते होंगे कि इसको मैं प्रेग्नेंट ना करवाऊँ, इसका mating ना करवाऊँ, तो क्या इससे कोई हेल्थ इफेक्ट होगा कि नहीं होगा? तो यहाँ पर मैं एक शब्द में बता दूं कि अगर आप लोग अपने dog का mating नहीं करवाते हो तो डॉग्स में कोई दिक्कत नहीं होने वाला है लाइफ टाइम तक। लेकिन कभी-कभी एक मिस्टेक हो सकता है जिसके वजह से आपके dog में लाइफ थ्रेटनिंग, मतलब जान लेने वाली भी समस्या हो सकती है। इतनी बुरी कंडीशन और दर्दनाक कंडीशन dog के साथ हो सकती है। तो अगर आप लोग अपने dog का mating नहीं करवाना चाहते हो तो फिर आपके लिए एक ऑप्शन है, वो करवा सकते हो, वो बेस्ट होगा। तो चलिए हमारा अगला पॉइंट है, उस चीज़ को आप लोग समझिएगा। लेकिन एक चीज़ समझिए कि mating नहीं करवाते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आगे का इन्फॉर्मेशन मत छोड़िएगा, क्योंकि आगे का इन्फॉर्मेशन अगर आप लोग जान लोगे तो बोलोगे कि नहीं, ये वीडियो देखना और समय व्यतीत करना आपके Pomtoy Anurag चैनल पे ये सही गया है। हमारा अगला टॉपिक है चौथे नंबर पे कि What is spaying. दोस्तों स्पेइंग क्या होता है? देखिए, एक मेल डॉग होता है, एक female डॉग होता है। अगर मेल डॉग जो रिप्रोडक्शन करते हैं, अगर उसके रिप्रोडक्टिव पार्ट को हटा दिया जाए तो उसको न्यूटर बोलते हैं, ठीक है। और female डॉग में क्या होता है कि जहां पे बच्चे बनते हैं उस पार्ट को रिमूव कर दिया जाता है, फिर क्या होगा कि वहां पे बच्चे बनेंगे ही नहीं। तो दोस्तों उस ऑर्गन को निकालना ही स्पेइंग कहा जाता है। स्पेइंग कैसे होता है? female डॉग का जहां पे बच्चे देती है, पेट पे कट लगा करके वो पार्ट निकाल लिया जाता है। और, और ऐसा करने से ना ही मेल डॉग में कोई प्रॉब्लम होता है, ना ही female डॉग में कोई प्रॉब्लम होता है। अब कभी-कभी डॉक्टर ऑपरेशन करने में प्रॉब्लम कर दे तो वो अलग बात है, या फिर मिस्टेक हो जाए तो वो अलग बात है, और ये बहुत ही रेयर होता है, ऐसा नहीं होता है कि प्रॉब्लम हो जाए, कभी-कभी हो जाए, बट जनरली ऑपरेशन करवाने में कोई दिक्कत नहीं होता। तो आप लोग अच्छे डॉक्टर के कंसल्ट में आकर के उसका स्पेइंग करवा सकते हो। दोस्तों यहाँ पे वीडियो छोड़िएगा मत, मैं आगे आपको एक और इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो दोस्तों अगर आपके घर के आसपास अच्छे डॉक्टर हैं तो ठीक है, नहीं तो हमारी टीम में भी बहुत अच्छे डॉक्टर हैं, आपके लोकेशन पे जा करके ऑपरेशन कर देंगे आपके dog का। लेकिन चार पांच dog को अगर आप लोग एक साथ कर लोगे तो ऑपरेशन पॉसिबल हो पाएगा, नहीं तो फिर थोड़ा सा खर्चा बढ़ सकता है। अब दोस्तों मैं आपको बतलाने वाला हूँ इससे अगले पॉइंट पे कि स्पेइंग करवाने का फ़ायदा क्या है। दोस्तों ये चीज़ अगर आप लोग नहीं जानोगे तो आपको पता नहीं चल पाएगा कि स्पेइंग करवाने का फ़ायदा क्या है। दो, दोस्तों दो प्रॉब्लम होती है जो कि एक female dog को हो सकता है। सबसे पहला होता है कि मेमोरी ग्लैंड का प्रॉब्लम। दोस्तों ये एक टाइप का कैंसर है। इसमें क्या होता है कि जहाँ पे दूध बनता है ना, उस ग्लैंड में सूजन आ जाता है, वहाँ पे आप एक तरीके से कह सकते हो कि कैंसर जैसा हो जाता है, तो वो dog की जान भी ले सकती है। तो अगर आप लोग स्पेइंग करवा देते हो पहले हिट पे आने से पहले, तो वो चीज़ खत्म हो जाएगा। और दूसरा पायोमेट्रा। दोस्तों पायोमेट्रा क्या होता है कि इसमें क्या होगा कि जहाँ पे बच्चे बनते हैं ना, उसके अंदर स्वेलिंग आ जाता है और पूरा का पूरा अंदर में पस बन जाता है। और दोस्तों ये इतना ज़्यादा खतरनाक होता है कि dog की जान भी ले सकती है। तो ऐसे कंडीशन से बचने के लिए जहाँ पे बच्चे बनते हैं उस पार्ट को ही रिमूव कर दिया जाता है। अब दोस्तों जिस dog का स्पेइंग नहीं हुआ है उसमें ये चीज़ का होने का खतरा रहता है। अगर आप लोग करवा दोगे तो इस चीज़ से आपका dog, आपका प्यारा सा पप्पी बचा हुआ रहेगा। अब दोस्तों अगले पॉइंट पे हम बात करने वाले हैं छह नंबर पे कि बेस्ट टाइम क्या होता है स्पेइंग करवाने का और इसमें कितना खर्चा आता है। दोस्तों वैसे तो आप लोग कभी भी स्पेइंग करवा सकते हो या फिर मेल डॉग का कभी भी न्यूटर करवा सकते हो, कोई फिक्स समय नहीं है। लेकिन अगर आप लोगों ने वीडियो को सही समय पर देख लिया है तो mating करवाने का जो सही टाइम है वो उसके पहले हिट के आने से पहले, मतलब कि एक साल के अराउंड से पहले अगर आप लोग उसका स्पेइंग करवा देते हो तो ये उसके लिए बहुत ही बड़ा बेनिफिशियल होगा और उसके लिए अच्छा होगा। वैसे तो आप लोग किसी एज में और कभी भी उसका स्पेइंग करवा सकते हो। अब दोस्तों जब आप लोगों को मेरे से बात करना होगा, किसी टॉपिक के बारे में इंफॉर्मेशन लेना होगा, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, वहां से जा करके पेमेंट करके मेरे से बात कर सकते हो। और दूसरा चीज़ ये कि बहुत सारे लोगों का dog होगा या फिर बहुत सारे लोग नया dog लिए होंगे तो उसमें खाने का प्रॉब्लम आ सकता है। हो सकता है कि अभी आपका dog सही से खा रहा हो लेकिन आगे चल करके उसको खाने में प्रॉब्लम आ रहा हो। तो एक फूड डिसिप्लिन है जिसको मैंने खुद रिसर्च किया है और उसमें मैंने बताया है कि dog को कैसे खाना दिया जाए जो dog में कभी नखरा ना आए, उसको मन से खाना खा ले और हमेशा खाना खा ले। दोस्तों हो सकता है कि अभी आपका dog सही से खा रहा हो लेकिन इन फ्यूचर वो गलत तरीके से खाएगा। तो इसके लिए मैंने एक बहुत ही अफोर्डेबल फी पे अपना कोर्स बनाया है, उस कोर्स को जाकर के परचेज कर लीजिए, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। और साथ ही साथ इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इस पर ऐसे ही बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज आती रहती है। दोस्तों एक हज़ार लाइक्स का एम है और ये वीडियो अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। हम लोग मिलते हैं ऐसे ही बहुत सारे वीडियोज़ में, तब तक के लिए आप लोग अपना और अपने दोस्तों का और अपने प्यारे से dog का ख्याल रखिए। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।